दोस्तों केकेआर वर्सेस एसआरएच के बीच होने वाला जो है छियालीसवां आईपीएल मैच बहुत ही दमदार होगा, क्योंकि दोनों ही टीम जो है करो या मरो की स्थिति में है, डू और डाई की पोजीशन में है दोस्तों। केकेआर जहां पर नौवें नंबर पर, एसआरएच वहां पर आठवें नंबर पर है दोस्तों। तो यहां पर केकेआर ने दोस्तों नौ मैच में नौ मैच खेले जिसमें तीन मैच जीते हैं, वहां एसआरएच ने आठ मैच खेल करके तीन मैच जीते हैं दोस्तों। तो इनकी पोजीशन जो है 2023 आईपीएल में बहुत ही अच्छी नहीं है दोस्तों। फिर भी अभी एसआरएच और केकेआर के पास ये लास्ट उम्मीदें हैं। अगर इस जगह से दोस्तों टोटल मैच जीत जाती है तो ये लास्ट में खेल पाएगी, नहीं तो दोस्तों यहाँ से अब हटने के चांस ज़्यादा बढ़ रहे हैं। तो ये मैच राजीव गांधी स्टेडियम हैदराबाद में खेला जाएगा, जहां रनों की बरसात होगी दोस्तों, और जो है बॉलर विकेट के लिए तरसेंगे दोस्तों, क्योंकि यहाँ पर दोस्तों हाईएस्ट स्कोर 211 रन है, वो भी चेस हो चुका है दोस्तों। तो इस तरह से सोचे तो दोनों पारियों में बहुत अच्छे अच्छे रन बने हैं दोस्तों। यहाँ पर आईपीएल के पांच मैच खेले गए हैं, जिसमें फर्स्ट बैटिंग करने वाली टीम ने तीन मैच और सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने दो मैच खेले, दो मैच जीते हैं। तो यहाँ पर फर्स्ट बैटिंग करने वाले का एवरेज स्कोर एक सौ चौवन रन, बल्कि सेकंड बैटिंग करने वाले का एवरेज स्कोर जो है एक सौ पैंसठ रन। तो दोस्तों अब और हम चलते हैं केकेआर के जो है बैट्समैन कौन कौन है। एन जगदीशन है, आर गुरबाज है, शार्दुल ठाकुर है, वेंकटेश अय्यर है, नीतीश राणा है, रिंकू सिंह है, आंद्रे रसल है, डी वीजी है, सुनील नारायण है, हर्षित राणा है, वेंकटेश चक्रवर्ती है दोस्तों। वहीं दोस्तों एसआरएच की तरफ से ए शर्मा है, मयंक अग्रवाल है, राहुल त्रिपाठी है, मार्कंडे है, ए मार्क्रम है, हेनरी ब्रुक है, एच क्लासेन है, एस शमशाद है, ए हुसैन है, भुवनेश्वर कुमार है, एम मार्कंडे है, टी नटराजन है दोस्तों। तो दोस्तों इस जो है टीम बनाने में हम किस प्रकार की ट्रिक का इस्तेमाल करेंगे आप लोग देखेंगे दोस्तों। क्या होगी ट्रिक, किस प्रकार से बनाएंगे dream 11, किसको बनाना चाहिए कैप्टन, किसको बनाना चाहिए वाइस कैप्टन, कौन मारने वाला है दोस्तों शतक, कौन बॉलर मारने वाला है हैट्रिक, सब कुछ जानकारी हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं, तो बने रहिए अंत तक। और दोस्तों अब हम चलते हैं और अपनी बनाते हैं नंबर एक dream 11 और जीतते हैं। लॉस को हम रिकवर जरूर करेंगे। अगर हाई तक फर्स्ट रैंक नहीं आ भी आ पाई तो दोस्तों जो हमारा लॉस हुआ है उसको रिकवर करने वाली टीम आपको जरूर दे देंगे दोस्तों। तो आओ हम लोग बनाते हैं एक dream 11 first class dream 11 के की और ये सारे दोस्तों ये दोनों टीमें जो है समतुल्य हैं, किसी को जीत के एक तरफा नहीं कहा जा सकता क्योंकि दोनों टीमें जो है इक्वल हैं। और दोस्तों जहां पर इक्वल टीमें होती हैं तहां का रेशियो दोस्तों फाइव इंटू सिक्स होता है दोस्तों। फाइव इंटू सिक्स के रेशियो में आप दोस्तों बनाइएगा फाइव इंटू सिक्स के रेशियो में, अर्थात के के आर की तरफ से हम फाइव प्लेयर जबकि एस आर एच की तरफ से छः प्लेयर लेने जा रहे हैं दोस्तों। तो के के आर की तरफ से देखिएगा हम दोनों ओपनर को लेते हैं दोस्तों, क्योंकि हम जान रहे हैं दोस्तों कि जो है बैटिंग के अनुकूल है पिच, तो बैटिंग के जब कोई अनुकूल पिच हो दोस्तों, ये है दोस्तों, क्योंकि ट्रिक में आपको dream 11 से पहले ये बात जरूर जानकारी होनी चाहिए कि पिच रिपोर्ट कैसी होनी है, और जिसमें टॉस बहुत अहम रखता है दोस्तों। dream 11 के अंदर टॉस बहुत अहमियत रखता है, क्योंकि टॉस होने के बाद ही दोस्तों फाइनल टीम बनती है। तो टॉस आप अनुमान ये लगाया करिएगा, टॉस अगर कोई टीम विन करती है उसके बाद पहले बैटिंग करने का निर्णय लेते हैं तो इसका मतलब है दोस्तों बैटिंग पिच है, और टॉस विन करने के बाद अगर कोई भी टीम बॉलिंग करने का निर्णय लेती है तो इसका मतलब है दोस्तों बॉलिंग पिच है। तो आओ हम चलते हैं यहाँ पर क्या दिमाग ला के आते हैं दोस्तों। हम जानते हैं कि राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम वाले पिच रनों से भरपूर है, इसलिए हमें ओपनर बहुत ही अच्छे लेने चाहिए, क्योंकि अगर नींव अच्छी होगी तो दीवार भी अच्छी बनेगी दोस्तों। तो यहाँ पर हम एन जगदीशन और आर गुरबाज को ओपनर के तौर पर लेते हैं, क्योंकि गुरबाज ने जो पिछली पारी खेली है दोस्तों सनसनी मचा दी है आईपीएल क्रिकेट जगत में दोस्तों। तो यहाँ पर एन जगदीशन और गुरबाज को लेते हैं और गुरबाज से कराते हैं विकेट कीपिंग। इसके बाद टीम से लेते हैं वेंकटेश अय्यर है, शार्दुल ठाकुर है, नीतीश राणा है और आंद्रे रसल है। तो यहाँ पर शार्दुल ठाकुर और वेंकटेश अय्यर और नीतीश राणा में हम लेते हैं दोस्तों नीतीश राणा को, जो केकेआर की तरफ से दोस्तों कैप्टन है। उसके बाद रिंकू सिंह को फ्लैप करते हैं और आंद्रे रसल को लेते हैं ऑलराउंडर की भूमिका में आंद्रे रसल को लेते हैं, और डीवीजी है, सुनील नारायण है, चराना है और वेंकटेश अय्यर को लेते हैं फर्स्ट बॉलर, क्योंकि फर्स्ट बॉलरों को कुछ मदद करेगी पीछे। एसआरएच की तरफ से हम लेते हैं मयंक अग्रवाल को, जो ट्रंप प्लेयर के रूप में हम इस्तेमाल कर रहे हैं। इन पर विश्वास जता रहे हैं कि देखिए आप काम कर जाते हैं तो बहुत अच्छा काम होने वाला है। मार्क्रम जो एसआरएच टीम के कैप्टन हैं और हेनरी बुक जो आईपीएल इतिहास में 2023 में सबसे पहले शतक लगा चुके हैं। <coughs> भुवनेश्वर कुमार और एम मार्कंडे और टी नटराजन, ये तीन बॉलर को हम जो है एसआरएच की तरफ से लेते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर आप सोचिएगा अगर हम तीन बॉलर एसआरएच की तरफ से ले लिए हैं तो ये केकेआर के ये तीन बॉलर अगर अच्छे हैं दोस्तों, केकेआर के बैट्समैन को ही धड़ाम करने वाले हैं दोस्तों। आप समझिए जब इसके बॉलर अच्छे हैं तो उसका परफॉर्मेंस यहाँ के बैट्समैनों पर पड़ेगा, इसलिए हमने यहाँ पर पांच प्लेयर ही केवल चूज किए हैं, वो भी केवल ओपनर प्लेयर को लिए हैं दोस्तों बल्लेबाजी करने के लिए।
तो यहाँ पर हमारी टीम बनकर तैयार होती है। टीम में क्या है, एन जगदीशन है, आर गुरबाज है, नीतीश राणा है, मयंक अग्रवाल है, एम मार्क्रम है, हेनरी बुक है, आंद्रे रसल है, वेंकट चक्रवर्ती हैं, भुवनेश्वर कुमार है, मार्कंडे है और टी नटराजन है। तो dream 11 में देखिएगा एन जगदीशन जो अच्छी फॉर्म में है और बहुत अच्छी बल्लेबाजी करते हैं, और आर गुरबाज का तो कहना क्या है दोस्तों। नीतीश राणा अपनी जो है प्रतिभा से दोस्तों इतने समय जूझ रहे हैं, अपने परफॉर्मेंस से जूझ रहे हैं और वो कहीं जीरो पर, कहीं दस, कहीं बीस, परंतु ये ट्रंप प्लेयर के रूप में हमने नीतीश राणा, मयंक अग्रवाल को लिया है और वही हाल दोस्तों मयंक अग्रवाल का है। आर ए मार्क्रम और हेनरी बुक बहुत अच्छे परफॉर्मेंस कर रहे हैं और आंद्रे रसल तो कहीं ना कहीं परफॉर्मेंस दोस्तों कर ही ले रहे हैं, दो में एक में कहीं बॉलिंग में, और अच्छे बॉलर है और अच्छे बैट्समैन के साथ साथ अच्छे जो है फील्डर भी हैं दोस्तों। तो वी चक्रवर्ती जो टाइप फाइव टाइप टॉप फाइव के बॉलर हैं इतने समय आईपीएल में, और भुवनेश्वर कुमार इस समय कुछ बहुत अच्छी जो है इनिंग नहीं डाल पा रहे हैं, फिर भी ट्रंप प्लेयर के रूप में भुवनेश्वर कुमार को लिया जा सकता है। एम मार्कंडे भी टॉप फाइव में है दोस्तों। एम मार्कंडे और टी नटराजन को भी हम ट्रंप प्लेयर के रूप में लेते हैं क्योंकि इनका परसाई जो जो है परसेंटेज लेवल जो है बहुत लो है। तो यहाँ पर दोस्तों देखिएगा इस प्रकार से हमारी टीम बन जाती है और आंद्रे रसल को हम वाइस कैप्टन दोस्तों, आंद्रे रसल को वाइस कैप्टन और आर गुरबाज को कैप्टन बनाते हैं, क्योंकि आपको dream 11 जीतने में दोस्तों dream 11 अगर विन करता विन करना है तो आपके कैप्टन और वाइस कैप्टन बहुत अच्छे होना चाहिए। dream 11 विन तो कैप्टन अगर अच्छा खेलेंगे तभी दोस्तों आप dream 11 में विन करेंगे। तो इस प्रकार से आप लोग कैप्टन बनाइए, क्योंकि कैप्टन के जो है दोस्तों 100 पॉइंट जो है यहाँ पर 200 पॉइंट काउंट होते हैं, वहीं पर वीसी वाइस कैप्टन के 100 पॉइंट 150 पॉइंट काउंट होते हैं। तो ये रही सीक्रेट जानकारी दोस्तों। और उसके बाद आप ये चीज़ बिल्कुल ध्यान दिए कि अगर बल्लेबाज एक रन बनाता है तो उसे एक पॉइंट मिलते हैं दोस्तों, एक रन पर एक पॉइंट मिलते हैं। बल्कि बॉलर अगर एक विकेट लेता है, एक विकेट लेता है तो उसको तैतीस, थर्टी थ्री पॉइंट मिलते हैं दोस्तों, थर्टी थ्री पॉइंट। और जो बॉलर विकेट लेता है और वो कैच जो कोई ले लेता है तो बॉलर के ही आठ पॉइंट कट जाते हैं, अर्थात से पच्चीस पॉइंट बचते हैं और कैच लेने वाले को दोस्तों आठ पॉइंट मिल जाते हैं। इस प्रकार के टोटल थर्टी थ्री पॉइंट हो जाते हैं। तो ये जानकारी दोस्तों आपको कैसी लगी, जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और ये चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर दबाएं, जिससे हमारा नोटिफिकेशन मिले आपको सबसे पहले। धन्यवाद, नमस्कार, वंदे मातरम।